अस्सलाम वालेकुम and hello to all students. आज के वीडियो लेक्चर में जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है Metamerism और Tagmatization. तो दोनों जो हैं ये थोड़े से डिफरेंट और इंटर रिलेटेड टॉपिक्स हैं और बड़े इम्पोर्टेंट हैं। तो आइए इसकी तरफ जो है वो डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले मैं जो टॉपिक डिस्कस करूँगा वो है Metamerism. तो सबसे पहले जब हम Metamerism के लफ्ज़ी मतलब को देखते हैं तो मीटा का मतलब होता है आफ्टर यानी बाद में, मर कहते हैं पार्ट को, टुकड़े को, इज़म कहते हैं फिनोमेना को। तो बेसिकली ये एक ऐसा फिनोमेना है जिसके अंदर कोई एनिमल जो है उसकी बॉडी में छोटे छोटे टुकड़े बार बार रिपीट होते हैं, इसलिए इसको Metamerism बोलते हैं। अगर इसकी प्रॉपर डेफिनेशन की तरफ जाएं तो segmental arrangement of body parts, तो बॉडी पार्ट जो हैं वो एक ख़ास सेगमेंट्स की शक्ल में अरेंज होते हैं। तो ये पहली दफ़ा ये जो मैकेनिज़्म है, ये जो फिनोमेना है, ये फाइलम एनालिडा के अंदर जो है वो ऑब्ज़र्व किया गया और उसमें जो जो सबसे कॉमन एग्जांपल जो मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ वो अर्थवर्म है। इसके अलावा पॉलीकीट्स भी हैं, क्लास हाइरोडीनिया भी है, इनके अंदर भी ये सेगमेंटेशन पाई जाती है, लेकिन यहाँ पर मैंने एग्जांपल ली है अर्थवर्म की। तो इससे पहले कि हम इसको मज़ीद आगे चल चलें तो हम देखना चाहते हैं कि जो Metamerism है इसकी टाइप्स कितनी हैं। तो बेसिकली इसकी दो टाइप्स हैं। एक टाइप जो है उसे हम होमोनोमस कहते हैं और दूसरी टाइप जो है उसे हिट्रोनोमस कहते हैं। जो होमोनोमस होती है ये कंप्लीट Metamerism होती है, ये इंटरनल भी हो सकती है और एक्सटर्नल भी हो सकती है। कैसे होती है उसको हम हम जो है वो डिस्कस करते हैं। तो अगर आप यहाँ पर अर्थवर्म की बॉडी को देखें तो अर्थवर्म की बॉडी इलोंगेटेड होती है और इसकी जो बॉडी है इसके अंदर आपको बज़ाहिर बाहर से ही छोटे छोटे सेगमेंट्स नज़र आ रहे हैं जिसे इसकी पूरी बॉडी में डिवाइड किया हुआ है। इसलिए ये जो एनिमल है इसके अंदर होमोनोमस Metamerism हो रही है जो कि कंप्लीट मुकम्मल है। ये बाहर से भी नज़र आ रही है और अंदर से भी नज़र आ रही है। बाकी हम इसको डिटेल से देखेंगे फिर आपको और क्लियर हो जाएगा। ये जो एनिमल है इसे मेटामेरिकली सेगमेंटेड एनिमल कहते हैं क्योंकि इसकी पूरी बॉडी जो है वो छोटे छोटे खानों में डिवाइड हो चुकी है, इंडिविजुअल यूनिट में डिवाइड हो चुकी है, जिनके अंदर तकरीबन मिलते जुलते तमाम जो सिस्टम है बॉडी के, नर्वस सिस्टम है, एक्सक्रीटरी सिस्टम है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, वो अलग अलग जो हैं वो हर खाने के अंदर मौजूद हैं।
इस चीज़ को प्रॉपर तरीके से समझने के लिए मैंने क्या किया है कि यहाँ से एक अर्थवर्म की बॉडी का जो सेगमेंट है उसको मैंने बाहर निकाल लिया। तो ये मेरे पास इसकी जनरल बॉडी का एक सेगमेंट है। वैसे तो ये इसकी जनरल बॉडी में कंसिडर होगा, लेकिन उसको डिटेल के साथ समझने के लिए ये ज़रूरी था। तो मैंने डायग्राम पहले ही बना ली है। तो सबसे बाहर आपको क्यूटिकल नज़र आ रही है, एपिडर्मिस नज़र आ रही है, इसके अंदर मसल्स होते हैं, सर्कुलर मसल्स होते हैं, लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होते हैं। इसके अलावा सेंटर में जो कैविटी है इसे सिलोम कहते हैं। साइडों पर सीटी निकले होते हैं जो ब्रिसल की तरह के होते हैं, लाकोमोशन में हेल्प करते हैं। ब्लू कलर में आपको नेफ्रीडियम का पेयर नज़र आ रहा है जो कि आमतौर पर मीटा नेफ्रीडियम होता है और ये पेयर होते हैं हर खाने के अंदर। दरमियान में आपको गट नज़र आ रही है जिसमें स्मॉल इंटेस्टाइन है, लेकिन ये जो गट है ये एक ही होती है जो माउथ से स्टार्ट होती है और तमाम सेगमेंट से होती हुई एनस पर जाकर ख़त्म होती है। बाकी हर खाने में अलग अलग जो है वो एक्सक्रीटरी सिस्टम मौजूद है, इसके अलावा रिप्रोडक्टिव सिस्टम मौजूद है। तो अगर आप इसको मज़ीद डिटेल के साथ देखें तो डॉर्सल ब्लड वेसल है, वेंट्रल ब्लड वेसल है, इसके अलावा सब न्यूरल ब्लड वेसल है, इसके अलावा वेंट्रल नर्व कॉर्ड है, नीचे ग्लैंड सेल्स हैं, ये नेफ्रीडियोपोर है जो बाहर की तरफ खुलता है, क्लोरेगोगन टिश्यूज़ हैं, टिफ्लोसोल जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन का स्ट्रक्चर है, लॉन्गिट्यूडनल मसल हैं। तो ये सारे के सारा इसका इंटरनल स्ट्रक्चर है। तो जो भी इसके बॉडी पार्ट्स होंगे वो मोस्ट ऑफ the time जो हैं वो हर खाने में रिपीट होंगे। मसलन अगर इस खाने में बॉडी पार्ट्स हैं तो वही इसमें भी रिपीट हो रही हैं। तो बॉडी जो है उसको मेटामेरिकली सेगमेंटेड कर दिया गया है। तो ऐसी बॉडी जो मेटामेरिकली सेगमेंटेड हो उसको segmental arrangement of body parts जो होते हैं उसे हम Metamerism कहते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि ये जो Metamerism है ये एनिमल करता क्यों है, एक ही बॉडी पार्ट क्यों नहीं है जैसे बाकी एनिमल्स में होता है, उसके अंदर ही सिस्टम डिवाइड हो जाए। लेकिन उसके कुछ एडवांटेजेस जो हैं वो डिस्कस किए गए हैं, तो मैंने भी उनको समराइज़ कर लिया है। देखते हैं कि एडवांटेजेस क्या हैं। सबसे पहला जो फ़ायदा होता है वो ये है कि क्योंकि इन एनिमल्स के अंदर कोई स्केल्टन नहीं होता, एंडोस्केल्टन नहीं होता, एक्सोस्केल्टन नहीं होता, इनकी बॉडी में हाइड्रोस्टैटिक स्केल्टन होता है जो कि फ्लूइड की वजह से होता है, और वो जो फ्लूइड होता है वो सिलोम के अंदर होता है, इसे सिलोमिक फ्लूइड कहते हैं। तो जब वो छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स में होता है, अलग अलग कंपार्टमेंट्स में होता है, तो वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव तरीके से अपना रोल प्ले कर सकता है, जिससे लाकोमोशन में हेल्प होती है, ब्रोइंग में हेल्प होती है, अनडुलेटिंग वेव ऑफ मोशन जो कि इनकी होती है उसके अंदर लॉन्ग मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने में जो है वो बहुत आसानी होती है।
तो arrangement of coelomic spaces and muscles for hydrostatic skeleton, इस मकसद के लिए इन एनिमल्स ने ये सिस्टम जो है वो डेवलप किया है। अब कैसे है थोड़ा सा इसको और देख लेते हैं। मेरे पास ये एक और डायग्राम है आपके सामने, ये मैंने यहाँ से इसको एनलार्ज कर लिया है। ये बॉडी है, आउटर सरफेस है, एपिडर्मिस है, क्यूटिकल है, इसके अंदर सिलोम है जो ब्लू कलर की डायग्राम में नज़र आ रही है। ये आपका इसकी डाइजेस्टिव गट है, ग़िज़ा की नाली है, उसके अलावा ब्लड वेसल है ऊपर नीचे। तो अब इसके अंदर आपको सेगमेंट्स नज़र आ रहे हैं। ये खाना है, ये खाना है, ये खाना है, ये खाना है, ये खाना है। तो सारे खाने जो हैं वो एक ही तरह के हैं, जिनको सेप्टम दीवार रेड कलर की आपको नज़र आ रही है, सेप्टा से सेपरेट किया हुआ है। तो इस तरीके से कुछ ऐसे ऑर्गन होंगे जो स्टार्ट से, माउथ से स्टार्ट होंगे, एनस तक जाएंगे, और कुछ ऐसे बॉडी ऑर्गन होंगे जो हर खाने में अलग अलग जो हैं वो रिपीट होंगे। तो इसलिए इन एनिमल्स ने ये जो मेटामॉर्फो मेटा सॉरी Metamerism जो है इसको परफॉर्म किया हुआ है। अब उसके दूसरे एडवांटेजेस की तरफ आते हैं तो less lessens the impact of injury. अब इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि हर खाने में क्योंकि अलग अलग निज़ाम जो है वो मौजूद है, तो अगर इसकी बॉडी के कुछ पार्ट्स, कुछ सेगमेंट ज़ख्मी भी हो जाते हैं, डेड भी हो जाते हैं, तो फिर भी ये अपने बॉडी के बहुत सारे इम्पोर्टेंट जो फंक्शंस हैं उनको ये परफॉर्म कर सकता है और बॉडी के जो खोए हुए हिस्से हैं उन्हें रीजनरेट भी कर सकता है। तो ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा है। उसके बाद ये जो मेटामेरिक सेगमेंटेशन है उसमें अंदर हाइड्रोस्टैटिक स्केल्टन होने की वजह से बरोइंग, जो कि इनका सुराख करना ज़मीन के अंदर, मिट्टी के अंदर करने का जो प्रोसेस है उसको बहुत आसान बना देता है। सीटी की मदद से, मसल्स की मदद से ये ज़मीन को डिग कर सकते हैं, खोद लेते हैं, खा लेते हैं। और इसके अलावा इनका फीडिंग का मैकेनिज़्म अलग अलग हो जाता है। लाकोमोशन के लिए अलग अलग खाने के अंदर अलग अलग सीटी आ जाते हैं, रिप्रोडक्शन के लिए अलग अलग जो हैं वो खाने बने हुए हैं, जिससे इनको इन तमाम प्रोसेसेस को परफॉर्म करने में थोड़ी सी आसानी हो जाती है। इसी तरीके से इनके अंदर जो अफेक्टिव लाकोमोटरी मैकेनिज़्म मैंने भी आपको बताया है कि जितना ज़्यादा इनका ये सिस्टम होता है सेपरेट, उससे इनके लाकोमोटरी सिस्टम को डेवलप करने में, अंडुलेटिंग वेव ऑफ मोशन में, बरोइंग एक्टिविटी में इनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है। तो इस तरीके से ऐसे एनिमल जो कि होते तो कंप्लीट हैं, लेकिन उनकी बॉडी छोटे छोटे कई सेगमेंट में, रिपीटेड सेगमेंट में डिवाइड हो रही होती है, मेटामेरिकली सेगमेंटेड डिवाइड हो रही होती है, उसे हम Metamerism बोलते हैं। अब ये जो Metamerism का प्रोसेस है इसके बारे में कई थ्योरीज हैं, ये कैसे बना। पहले सिलोम जो है वो एक ही खाना था, फिर उसके अंदर जो है वो खाने बनना शुरू हो गए, फिर उनके दरमियान सेप्टम दीवारें आना शुरू हो गई और आहिस्ता आहिस्ता ये डेवलप होता चला गया। भी ये कुछ और एनिमल जैसे आर्थ्रोपोडा हैं, इसके अलावा वर्टिब्रेट हैं, उनके अंदर भी ऑब्ज़र्व किया जा सकता है। तो आइए इसकी एक और एग्जांपल जो है वो Metamerism की डिस्कस करते हैं, जिसे आमतौर पर टैग Tagmatization कहा जाता है। Tagmatization जो है ये आमतौर पर एक ऐसा फिनोमेना है जो जो कि आमतौर पर आर्थ्रोपोड्स के अंदर जो है वो ऑब्जर्व किया गया है। ये जो Tagmatization है ये बेसिकली टैगमा से निकला है, जिसका मतलब होता है अरेंजमेंट, बॉडी के पार्ट्स को अरेंज करना। अब इसमें क्या होता है, ये भी Metamerism ही हो रही है, लेकिन इसमें एक खाने जो हैं वो मेटामेरिकली सेगमेंटेड नहीं है, यानी एक जैसे नहीं है बल्कि डिफरेंट है। तो अब ये देखें, ये जो Metamerism होगी इसे हम हीट्रोनोमस Metamerism कहेंगे, क्योंकि ये इनकम्प्लीट है, नामुकम्मल है और ये सिर्फ बाहर से नज़र आती है, अंदर से ऐसा कुछ भी नहीं है कि सारे खाने जो हैं वो सेम हों। अब इसमें अगर आप ये इंसेक्ट देखें जो कि एक मक्खी है, इसका अगला सिरा जो है ये हेड है, फिर उसके बाद इसका मिडल वाला हिस्सा आ जाता है जिसे थोरैक्स कहते हैं या ट्रंक कहते हैं, और उसके बाद फिर इसका तीसरा हिस्सा यानी एब्डोमेन जो है वो आ जाता है। अब ये तीनों हिस्से जो हैं वो क्योंकि सेगमेंट्स हैं, टैगमेटा हैं, लेकिन इसको हम Metamerism कह सकते हैं, लेकिन ट्रू Metamerism नहीं है, बल्कि ये इनकम्प्लीट है और हीट्रोनोमस Metamerism है, लिहाजा इसे हम Tagmatization की तरफ लेकर चले जाते हैं। अब Tagmatization क्या है? The specialization of body region. अब उसमें क्या हो गया कि बॉडी के जो हिस्से हैं, मेटामर्स हैं, उन्होंने डिसाइड किया, हेड ने डिसाइड किया कि मेरे अंदर सेंसरी ऑर्गन होंगे, मैं एक और फंक्शन परफॉर्म करूँगा। थोरैक्स ने कहा मेरे साथ आप अपेंडेजेस जो हैं वो अटैच कर दें, मैं लोकोमोशन, चलने में, उड़ने में, भागने में जो है यहाँ पर मेरे और लगा दें। बेली जो है वो पीछे वाला एब्डोमेन है, उसने कहा मेरे अंदर आप विजरल ऑर्गन रख दें, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन रख दें। तो इन्होंने अपने अपने काम जो हैं वो बांट लिए हैं, हर खाने ने अलग अलग काम बांट लिए हैं और हर खाने में अलग अलग जो हैं वो बॉडी ऑर्गन जो हैं वो मौजूद हैं। इसलिए हम इसको कहते हैं tagmatization, the specialization of the body region, यानी हर बॉडी रीजन अलग से अपना रोल जो है वो प्ले करेगा। तो इस तरीके से ये आपका Tagmatization हो गया। तो इंसानों के अंदर भी आमतौर पर Tagmatization होती है। हेड है उसका एक अलग रोल है, हमारा ट्रंक है उसका एक अलग रोल है, अपेंडेजेस जो हैं उनका एक अलग रोल है। हमारे अंदर बेसिकली सीफलाइजेशन हो गई है, हमने अपने हेड को आगे कर लिया है, और बहुत सारे वर्टिब्रेट्स और इनवर्टिब्रेट्स हैं उनके अंदर भी सीफलाइजेशन जो है वो देखी गई है। तो आज के लिए इतना ही है। I hope कि Metamerism और Tagmatization का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।